हेलो स्टुडेंट्स, बच्चो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टेट्रास्पोरिक एम्डियो सेख के अंदर उसकी जो नेक्स्ट जो टाइप है वो है प्लेंबेजीला टाइप तो आज अपने development of Plembezilla type के जो embryosic है या female gametophyte है उसके बारे में आज पढ़ेंगे तो first of all जो Plembezilla type का embryosic है female gametophyte है सबसे पहले किसने अवजोग किया तो Fangerlin and boys 1938 के अंदर Plembezilla micrantha ये एक plant है Plembezilla micrantha के अंदर Plembezilla type का जो female gametophyte है यानि embryosic है के development की सबसे पहले इसने study की तो आज अपने इसके development के बारे में देखेंगे इसका जो development है इसका जो प्रिवर्धन है उसकी starting कहां से होती है Microspore mother cell जो की deployed है द्वीगुनित cell है Microspore mother cell जो की deployed है द्वीगुनित है के अंदर एक meiosis division होता है अर्ध सुत्री विभाजन होता है meiosis division होता है resulting in इसका प्रिनाम क्या होता है जब मेगा स्पोर मदर सेल जो की डिपलोईड है एक अर्ध सुत्री विवाजन होता है तो result हमें क्या प्राप्त होता है चार इसमें 4 जो है नुकलियाई प्राप्त होते है और उनका जो विन्यास है अर्रेंजमेंट है वो 1 प्लस 3 सीनो मेगा स्पोर चारों जो मेगा स्पोर हैं 1 प्लस 3 के रूप में अर्रेंज रहते हैं 1 प्लस 3 मैं एक बार दोबारा डिपीड करता हूँ जैसा प्रीविस लेक्टर में भी बताया था कि 1 प्लस 3 का मतलब क्या है कि एक जो सिंगल न्यूकलियाई है वो माइक्रो पाइलर पोल की और स्तित रहता है और इसके अपोजिट साइड जो 3 न्यूकलियाई है वे कैलाजल पोल की और स्तित रहते है ठीक है और इसी विन्यास में इसी अर्रेंजमेंट में फर्दर इसमें क्या होगा एक माइटोटिक डिविजन होगा लेकिन माइटोटिक समसुत्री विवाजन होने से पहले इसमें एक फिनामिना होती है एक अलग प्रकार की घटना होती है जिसको अपने बोलते है न्यूकलियर फ्यूजन न्यूकलियर फ्यूजन का मतलब क्या था कि जो केंद्रक है उनमें आपस में सल्यन होता है और कौन से केंद्रकों में सल्यन होता है 1 प्लस 3 जो अरेंजमेंट है जो 3 नूकलियाई है जो 3 केंद्रक है उनमें आपस में fusion होगा सल्यन होगा ठीक है तो सल्यन होकर एक triploid triploid nucleus की formation होती है अब बच्चो फर्दर इसमें क्या होगा आगे इसमें पहला समसुत्री विवाजन होगा फर्स्ट माइटोटिक डिविजन होगा resulting in प्रेनाम सो रूप अपने को दो triploid nucleus प्राप्त होंगे और दो nucleus प्राप्त होंगे दो nuclei यहाँ पर प्राप्त होंगे ठीक है और इन में से दोनों जो pole है micropilar और kelajal pole दो जो pole है दोनों में से एक एक जो nucleus है center की और movement करेगा center की और आकर vested हो जाएगा ठीक है और एक mature embryosake में convert हो जाएगा अब अपने बात करते हैं structure of a mature embryosake और female gametophyte तो एक mature female gametophyte की structure देखे तो इसमें आप देखो कि जो एक जो nuclei ही है micropilar pole की तरफ बचा जो एक nucleus है वो egg cell के अंदर convert हो जाता है और ध्यान देने वाली ये बात है कि egg apparatus के अंदर सिर्फ एक egg cell ही होता है यहाँ पर synergid cells are also absent synergid cells इसमें नहीं होती तो unopcran egg apparatus के रूप में यहाँ पर सिर्फ एक egg cell ही होता है और बिल्कुल center में दो polar nuclei polar nuclei क्यों बोलते हैं क्योंकि दोनों ही जो nuclei है वो अपने अपने pole की ओर से आती है इसलिए इनको बोलते हैं tetraploid secondary nucleus यहाँ पर nucleus की संख्या किती है polar nuclei में nucleus की संख्या किती है 1 plus 3 total किती है 4 लेकिन cells किती है 2 एक cells कैसी है triploid और दूसरी कैसी है single nucleus ठीक है तो total nucleus की संख्या किती है 4 और बची triploid जो nucleus है यह antipodal cell के रूप में काम करती है तो बचो अब एक mature female gametophyte या embryosic में nucleus और cells दोनों को अलग-अलग study करेंगे तो सबसे पहले number of nucleus यहाँ पर जो किंद्रकों की संख्या है वो है 1 plus 4 plus 3 इसका क्या मतलब है यह देखो एक cell की संख्या किती है 1 plus 4 1,2,3,4 और plus 3 तो nucleus number of nucleus किंद्रकों की जो संख्या है वो है 1 plus 4 plus 3 तो किंद्रकों की संख्या यहाँ पर किती है total 8 total किती है 8 इसी परकार अब cells की संख्या अकाउंट करते हैं तो total number of cells 1,2,3,4 1 plus 2 plus 1 total किती है 4 तो number of cells तो इसको अपने बोलते है 8 किंद्रकी है और 4 कोशिकी है endo embryo से एक या female gametophyte तो बचो ये जो अपने जो female gametophyte है इसकी जितनी भी types हैं एक एक करके सभी अबने complete कर ली है और इसके बाद tetrasporic embryo से complete होने के साथ ही यह topic आपका complete हो जाता है अब अपने जो next lecture है उसमें अपने start करेंगे fertilization fertilization के बाद फिर अपने start करेंगे development of जो embryo endosperm जिसको बोलते है brune post तो ये topic अपने next lecture में start करेंगे